आज हम हमारे पाट्टेपस्तक का नया लेसन सेखने जा रहे हैं, जिसका नाम है धूल रामविला शर्मा जी लिखी इस धूल को आज हम पढ़ रहे हैं तब सबसे पहले हम देखते हैं रामविला शर्मा जी का परिचे बच्चो रामविला शर्मा का जन्म उत्तर प्रदेश के उनाव जिले में हुआ, उनकी प्रारंबिक शिक्षा गाव में हुआ और उच्च शिक्षा के लिए लेखक लखनों गएं, वहां उन्होंने अंग्रेजी में में किया और विश्व विद्याले में अंग्रेजी विभ अन्यास और नाटक लिखने के बाद, पूरी तरह से अलोजना जुट गएं, उन्हें साहित्याकादमी, व्यास सम्मान, शलाका सम्मान, आदि से संभानित किया गया, इन्होंने पुरसकार स्वरूप मिली राशी जो थी उसे साक्षरता प्रसार हितु दान कर दी, अब हम द उपलब्तता और उपयोगिता का बखान किया है, अपनी किशोर और युगा वस्ता में, पहलवानी के शोकिन रहे डॉक्टर शर्मा, अपनी इस पात के पहाने पाटकों को आखाडों, गाओं और शहरों के जीवन जगत की भी सेर कराते हैं, साथी दूल के इन्हें दूल के यूही दिल में न उड़ा सकेगा, बच्चों आब हम देखते हैं इस पाटकास पस्टिकरन, लेखब दूल जैसी मामूली लगने वाली वस्तु को भी अत्यमत महत्वपूर्णा और उपयोगी सिद्ध करते हुए, हिंदी कविता की सबसे सुन्दर पंकियों में से एक यहर हैं, जिसके कारण धुली भरे हीरे कहलाएं, हीरे के प्रेमी तो शायद उसे साप, सुधरा, खुदरा हुआ, आखों में चकार चांप पैडा करता हुआ, देखना पसंद करेंगे, परन्तु हीरे से भी कीमती जिस नयन तारे का जिक्र इस कविता में किया गया है, वह धूल भरा ही अच्छा लगता है, जैसे कि ये कौन है धूल भरा तो छोटा सा बच्चा, जिसका बच्चपन गाव की गल्यारी के धूल में बीता हो, वह इस धूल के बिना किसी शिशु की कलपना ही नहीं कर सकता, फूल के उपर जो रेनु उसका सुंगार बनती है, वही धूल श बचती है, इसलिए वह ऐसे काम करना चाती है, जिसमें धूल से बचना हो सके, आधूनिक व्यक्ति धूल से स्वयम भी बचता है और बच्चों को भी बचाना चाता है, यहां वस्तु तहा रामविला शर्माजी में आधूनिक सप्यता के नकलीपन को उपारा है, यह सप्यत इसलिए धूल से बचना चाती है, तकि इसकी दिखावटी सुन्दरदा चमकती ही रहे, लेकक की दुरुष्टी में यह हींता बोदक है, लेकक कहना चाते हैं, कि जमीन से जुड़े सम्वेदंशील लोगों को धूल में लिप्टा हुआ शिशु असली हीरा लगता है, बाल कि सुन्दर्य सामगरी तुच्च है, लेकक ने शहरी नकली वर्ग पर टिपन्नी करते हुए, यह भी कहा है कि वह धूल से बचना इतने दूर भागते हैं, तो वे अखाडी की मिट्टी को देखने पर उसकी बूरी अवस्ता हो जाएगी, लेकक अपने अनुभव से बताते हैं कि अखाडी की मिट्टी मानव शरीर के लिए अति उत्तम हैं, और आज के मनुष्य के लिए तो वह बिल्कुल दुरलब अनुभव हैं, परिश्रम करने के बाद पसीने से भीके हुए मनुष्य के शरीर पर वह मिट्टी ऐसे फिसलती ह जैसे वह कुवा खोड़ा करने कि मिट्टी उसके शरीर को पूष्ट बनाती हैं क्यूकि भारतिय किसान के अनुषार मानव शरीर भी मिट्टी से ही निर्मित हैं, लेकक परिश्रम के महत्व को ही अनेक उधारनों द्वारा प्रस्थुत कर रहे हैं क्यूकि परिश्रम व्य विचारों के अनुसार मिट्टी के माध्यम से मनुष्य और दुनिया की शन भुंगरता और व्यर्थता पर भी विचार गिया है, उन्होंने बताया है कि मनुश्य को जीवन देने वाले सभी तथ्व मिट्टी से ही बने हैं, मनिश्य को सूख और तुरुप्ति देने वाले पधार्त यानि रूप, रस, गंद, स्पर्ष सभी मिट्टी में ही संभव होते हैं जैसे कि बच्चों यहाँ पर आकरी जो फोटो दिखाया गया है चित्र है वही यहाँ पर जो पाँच रस यहाँ पर दिखाई दिये हैं जो है रूप, रस, गंद, स्पर्ष सभी मिट्टी से ही संभव होते हैं मिट्टी देहा है तो धूल प्रान है धूल के विशिष्ट अर्थ स्पर्ष्ट करते हुए लेखक यहाँ लिखने हैं कि धूल वहाँ है जो शिशू के मुख को संदर्य प्रदान करती है फूल की पंकडियों से लिपट कर संदर्य का साक्षात उधारन बन जाती है और सूरज डूपने के बाद गाओं में घर लोटते हुए पशूं और व्यक्तियों के चलने से गोधुली के रूप में पूरे वातावरन पर चा जाती है लेखक ने कवियों के व्यक्तियों से पंक्तिया देते हुए लेखक ने कवियों के कविताओं से पंक्तिया देते हुए कहा है कि गोधुली गाओं में दिख्ती है शहरों में किसी को गोधुली का अनुभाँ नहीं हुता जोकि वह महनत कष गोपालों के पैरों से जन्म लेती है धूल की महत्ता के संधर्व में लेखक ने कहीं उधारन देते हुए कहते हैं कि सती इसे माते से और योधा आखों से लगाते हैं यूलिसिस ने प्रवास से लोटने पर इथाप की पवित्र धूल चुमी थी यूप्रेन के सतंत्र होने पर यह सैनिक ने शद्धा पुर्वक वहां की धूल कास पर शकिया था शद्धा भक्ती स्नेह चरम अभिवेंजना के लिए धूल से बढ़कर दूसरा कोई विकलत नहीं है यहां तक की गुरुना, हार और अपमान के लिए तो लेखग ने पताया है की धूल चाटने, धूल जाडने, इत्यादी प्रियाय प्रचली थे मिट्टी और धूल में यह अंदर होता है कि मिट्टी, काली, पीली, लाल, इत्यादी कई रंगों की होती है जबकि धूल शरत के धूंदले हुए उजले बादलों जैसी होती है परिश्रमी किसान के मूख, हाथ, पैर और शरीर पर चिपकी हुई धूल ही संदर्य वर्दक असली हीरे हैं जबकि दूसरे की उन्ती पत्थर वास्तविक हीरे नहीं है लेखक यह सित्त करना चाते हैं कि जब हम इस यथार्थ से परिचित हो जाते हैं तब हम ऐसे ही हीरे से लिप्टी धूल को माथे से लगाए लेखक ने लेखक के दूश्टी में असली संदर्य महेंगे पत्तरों में नहीं समाज हो जीवन देने वाले मनुष्य के श्रम में है तो बच्चो इस धूल पाट को पढ़ने के बाद आपके मन में भी अगर इस मिठी के प्रती धूल के प्रती जो कीचड़ के प्रती जो घूना है वो जाहिर है कि निकल जाएगी और आप भी उसे शद्दा का स्तान देंगे यहाँ पर जो एक दिया है कि अभी तो उन्होंने अट्टूट होने का ही प्रमान दिया है हीरा वही घन चोट न तूटे वे उलटकर चोट भी करेंगे और जब काच और हीरे का भेद जानना बाकी न रहेगा तब हम हीरे से लिप्टी हुई धूल को ही माते से लगाना सिखेंगे तो 35 से बच्चो लेखक यही कहना चाते हैं कि यहाँ पर काच का हीरा काच यानि शहरी लोग हैं और असली हीरा जो होता है जिसे हतोडे से फिक मारो कितने घाव को रो लेकिन वो तूटता नहीं है इतना बलशाली होता है वो है गाव के लोग जिसे असली हीरा कहा है और काच के हीरे यानि नकली हीरे यानि शहरी लोग जो बहुत ही कमजोर होते हैं क्योंकि उन्होंने अपनी जीवन शैली को ही ऐसे बना कर रखा हुआ है तो इसी तरह से वो मिट्टी के कम संपर्क में आते हैं और ये मिट्टी हमारे शरीर को कितना ताकतवर बनाती है यही महत्व लेखक ने इस पाट द्वारा हमें दिया हुआ है तो बच्चो भले ही हम शहरों में रहते हैं या गाव में रहते हैं लेकिन हमें भी मिट्टी से प्यार करना चाहिए मिट्टी के संपर्ग में आना चाहिए और उसे श्रद्धा के साथ श्रद्धा का स्तान देना चाहिए तो बच्चों यही यह पाट हमारा सीकर यही पूरा होता है धन्यवाद